मातृभूमि न्यूज़ पर आप सभी का स्वागत है। मैं आपका मेज़बान डॉक्टर ताहिर समर खान आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। देश और प्रदेश में इस वक्त सियासत का रंग चढ़ा हुआ है। 2024 में लोकसभा चुनाव होने हैं और साल के अंत में विधानसभा के चुनाव होने हैं। सत्तारूढ़ कांग्रेस पार्टी और विपक्ष के रूप में बीजेपी ने राजस्थान के विधानसभा चुनाव के लिए पूरी तरह से कमर कस ली है। क्या होगा 2023 में चुनाव का रुख, क्या रहेगा कांग्रेस का नज़रिया, किस तरह से होंगे टिकट वितरण, किन सीटों पर कौन होंगे दावेदार, इन सब का जायज़ा लेने के लिए आज मातृभूमि की टीम कोटा पहुँची है और हमारे साथ बात करने के लिए कोटा के वरिष्ठ कांग्रेस नेता कुंदन यादव हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है चैनल पे।
नमस्कार।
सर, मैं सबसे पहले तो हमारे व्यूवर्स के लिए जानना चाहूँगा कि कुंदन नाम यादव नामक जो शख्सियत है, कोटा संभाग की एक जानी पहचानी, इनकी शुरुआती राजनीति कैसे शुरू हुई और किस तरह से राजनीति के ककहरे को, सबक को इन्होंने पढ़ा और कैसे एक अपना नाम बनाया।
मैं 1995 से छात्र राजनीति में सक्रिय था। 95 से मैंने कांग्रेस की छात्र राजनीति को ज्वाइन किया। 97 में राजकीय महाविद्यालय कोटा से छात्र संघ का चुनाव लड़ा अध्यक्ष के लिए और उसके बाद 2002 में मैं युवक कांग्रेस का प्रदेश महासचिव नियुक्त हुआ। उसके बाद से 2004 में युवक कांग्रेस का प्रदेश उपाध्यक्ष बना। राहुल जी की टीम में काम करने का मौका मिला। आईवाईसी की तरफ से कई राज्यों में प्रभारी रहा, कई बड़ी-बड़ी जिम्मेदारियों को उठाया और लगभग राजस्थान के आधे से ज़्यादा जिलों में युवक कांग्रेस की ओर से प्रभारी रहा। संगठन के स्तर पर जब जब संगठन चुनाव का कार्य चला, मुझे अलग-अलग जगहों पर जिम्मेदारी दी गई संगठन के चुनाव कराने की, उसमें पार्टिसिपेट किया और जो जो पार्टी ने मुझे जिम्मेदारी दी, मैं आज तक वो पूरी शिद्दत के साथ, पूरी मजबूती के साथ, पूरी मेहनत के साथ, पूरी ईमानदारी के साथ मैंने निभाने का प्रयास किया। इसके लिए मुझे समय-समय पर पार्टी द्वारा अवार्ड भी दिया गया। हमने यूपी में राहुल जी की टीम में काम करते हुए लगभग 18 सीटों की जिम्मेदारी हमें दी गई थी। उस टाइम पे हमारी परफॉर्मेंस को देख के आईवाईसी में एक प्रोग्राम आयोजित हुआ जिसमें खुद राहुल गांधी जी ने मुझे अवार्ड दिया एक बेहतर कार्य के लिए। तो जब जब कांग्रेस ने हमें मौका दिया, हमने सदैव कार्य किया और 95 से लेके आज तक मैं छात्रों के बीच, युवाओं के बीच, आम जन के बीच, लाडपुरा की आम जनता के बीच सक्रियता से कार्य कर रहा हूँ।
सर, पिछले ढाई दशक से जैसे आपने बताया कि राजनीति में सक्रिय हैं, पिछले 20-25 साल में आपको कई तरह के राजनीति में मोड़ देखने को मिले होंगे। किस तरह से एक सामान्य राजनीतिक जीवन की शुरुआत करते हुए एक सामान्य कार्यकर्ता से इतना बड़ा राजनीति का जो आपने सफ़र तय किया, कई लोगों के साथ आपको काम करने का मौका मिला होगा, कैसा रहा आपका ये राजनीतिक अनुभव और राजनीति के अंदर एक युवा से एक परिपक्व नेता बनने तक का जो सफ़र रहा, वो अनुभव हमारे साथ सर शेयर करें।
देखिए, मैंने दिल्ली में आईवाईसी में भी काम किया है और लंबा मेरा छात्र राजनीति का, युवा राजनीति का अनुभव है। मुझे संघर्ष मैन के नाम से भी जा, जाना जाता है। मैंने बहुत संघर्ष छात्रों की समस्याओं के लिए किया, युवाओं के लिए किया और तत्कालीन समय पर भाजपा की सरकारों के खिलाफ जब हम लड़ाई लड़ते थे तो हमारे ऊपर मुकदमे भी दर्ज करवाए गए और लेकिन हमने अपने संघर्ष को नहीं छोड़ा। मुझे आज खुशी है, कोटा विश्वविद्यालय का आंदोलन मेरे द्वारा चलाया गया था और जब कांग्रेस की सरकार बनी तो हमने कोटा विश्वविद्यालय की स्थापना करवाई। सिटी बस का आंदोलन सबसे पहले मेरे द्वारा चलाया गया था। कोटा के बड़े बड़े नेता जो आज मंत्री हैं वो बुला करके मुझे कहते थे, क्योंकि कोटा विश्वविद्यालय सबसे बड़ा आ, कोटा महाविद्यालय था उस टाइम और कोटा महाविद्यालय सबसे बड़ा महाविद्यालय Rajasthan का माना जाता था। तो यहाँ पे लगभग दस हज़ार से ऊपर तो अपने नियमित विद्यार्थी थे और तकरीबन पंद्रह हज़ार स्टूडेंट जो है प्राइवेट परीक्षा दिया करते थे। तो एक बड़ा छात्रों का समूह था, यहाँ से मैसेज जाता था। सभी नेता लोग हमसे बड़े नेता अपेक्षा करते थे कि हम माहौल बनाएं, सरकार भाजपा की जब सरकार रहती थी उसके खिलाफ हम आंदोलन करें और शहर की समस्याओं को उठाएं और जनता के बीच इस चीज़ को बताएं कि क्या क्या प्रॉब्लम्स युवाओं को और छात्रों को भाजपा की सब सरकार में आ रही है। तो उसको मैंने बखूबी लीड किया और <coughs> मुझे खुशी है कि मैंने कई आंदोलनों को अंजाम तक पहुंचाया।
तो सर, ये तो आपका राजनीतिक अनुभव और आपका आंदोलन जो आपने संघर्ष किया, सत्ता में रहते हुए लोगों की, आमजन की मदद की और विपक्ष के खिलाफ हमेशा अपनी आवाज़ को बुलंद किया। पिछले पौने पाँच साल लगभग कांग्रेस का शासन अभी Rajasthan में हुआ है। आपको लगता है इन पौने पाँच साल और अगले जो दो महीने आचार संहिता से लगने पहले पहले का जो कार्यकाल है, ये Rajasthan के आम जन के अंदर फिर से एक बार विश्वास पैदा करेगा कि 2023 के चुनाव में कांग्रेस वापसी करे? क्योंकि Rajasthan का चुनावी इतिहास तो ये रहा है कि पाँच साल में यहाँ सरकारें बदल जाती हैं।
देखिए, सरकार बदलने का निश्चित रूप से रिवाज पिछले तीस वर्षों से चला आ रहा है।
लेकिन इस बार आप देखिए, भाजपा विपक्ष की भी भूमिका बिल्कुल नहीं निभा पाई Rajasthan में। भाजपा में पंद्रह पंद्रह बीस बीस मुख्यमंत्री के चेहरे हैं जो आपस में साथ बैठने के लिए तैयार नहीं है। उनको जनता की फिक्र नहीं है, उनको अभी से केवल इस रिवाज के भरोसे पर कि सरकार बदलेगी और हम मुख्यमंत्री अपने आप बन जाएंगे, इस रिवाज के भरोसे पर वो पंद्रह पंद्रह लोग मुख्यमंत्री के दावेदार हो गए और एक दूसरे के कट्टर दुश्मन बने हुए हैं। तो भाजपा कहीं पिक्चर में ही नहीं है। आपने, आप लोग भी देखते होंगे कि पिछले पांच साल से भाजपा कहीं चर्चा में नहीं है, पिक्चर में नहीं है। और हमारे जो नेता हैं, आज सचिन पायलट जी हैं, सचिन पायलट जी इस वक्त के Rajasthan के भाजपा हो, कांग्रेस हो, कोई सी भी पार्टी हो, सबसे लोकप्रिय चेहरा हमारे पास है, हमारे नेता हैं। उनके ऊपर जनता जबरदस्त विश्वास करती है, उनके लिए सहानुभूति है, उनसे प्यार है, उनसे लगाव है, उनके पास एक सुनहरी विरासत है, गौरवशाली विरासत है, जिस पे जनता विश्वास करती है। तो आप निश्चित मानिए कि इस बार कांग्रेस दोबारा से सत्ता में आने जा रही है और बम्पर मेजोरिटी के साथ आने जा रही है, क्योंकि सामने हमारे कोई चुनौती ही नहीं है।
तो सर, Rajasthan की सियासत की बात हो और उससे हाड़ौती अछूता रह जाए, ये तो मुमकिन ही नहीं है। हाड़ौती में कोटा एक बड़ा ज़बरदस्त राजनीति में मुकाम रखता है, चाहे कांग्रेस की लीडरशिप हो या भाजपा की लीडरशिप हो, हिंदुस्तान और Rajasthan के पटल पर हमेशा यहाँ से कोई ना कोई नुमाइंदगी करता है। कोटा की राजनीतिक समीकरण क्या कहते हैं आपके नज़रिए से?
कोटा में हम बहुत अच्छा प्रदर्शन इस बार कांग्रेस का करेंगे, क्योंकि कांग्रेस का प्रयास इस बार सर्वे के आधार पर जीतने वाले मजबूत जो कैंडिडेट हैं उनको उतारने का है। तो निश्चित मानिए कि हम बहुत अच्छा प्रदर्शन कोटा की राजनीति में करने जा रहे हैं।
कोटा शहर की तीन सीटें हैं, उनमें ज़्यादातर जो चर्चा में रहती है सीट हर चुनाव में लाडपुरा विधानसभा रहती है और इस बार भी काफ़ी दावेदार वहाँ से सामने आए हैं। कुंदन यादव एक दावेदार हैं लाडपुरा विधानसभा सीट से। क्या तैयारी है, कितने दमखम के साथ आप इस चुनाव के अंदर उतरने वाले हैं?
देखिए, लाडपुरा सीट को हम पिछले 20 वर्षों से हारते आ रहे हैं, चार टर्म हो गए।
इस बार मैंने पूरे पाँच साल मैं जनता के सुख दुख में शामिल रहा। जनता की जो मूलभूत आवश्यकताएँ हैं, उनको सरकार के माध्यम से पूरा कराने का प्रयास भी किया। मैं भी सरकार का हिस्सा हूँ। राजस्थान पशुधन विकास बोर्ड में राज्य, राजस्थान सरकार में मेंबर हूँ और मैंने प्रयास किया कि हम जनता की मूलभूत समस्याओं को सुलझा सकें। लेकिन हमारे यहाँ पे जो भाजपा के विधायक रहे, जो भी रहे आज तक, उन लोगों का इस क्षेत्र के प्रति एक उदासीन रवैया रहा। उन लोगों की बहुत ज़्यादा रुचि विकास करने में नहीं रही। इसलिए मुझे पूरी उम्मीद है इस बार पार्टी सर्वे के आधार पर मुझे मौका देगी। और हमारा लाडपुरा विधानसभा क्षेत्र तीन भागों में बटा हुआ है। यहाँ पे निगम के वार्ड भी हैं तीस, यहाँ पे एक नगर पालिका है केथून, हमारे यहाँ पे 21 पंचायतें हैं जो ग्रामीण में आती हैं। कुल मिला के यहाँ पे शहरी आबादी भी है, ग्रामीण आबादी भी है। ग्रामीण में कृषक हैं, पशुपालक हैं। शहरों में ये एक औद्योगिक नगरी के नाम से जाना जाता था, तो सबसे ज़्यादा जो हमारे उद्योग थे वो थे लाडपुरा क्षेत्र में। हमें, हमने देखा कि पिछले कई समय पर उद्योग बंद होते रहे और उद्योग के बंद होने की पूरी कहानी जनता के जबान पर भी है कि भाजपा के किन बड़े नेताओं ने इन उद्योगों को खरीदा और खरीदने के बाद में एक प्रॉपर्टी डीलर की तरह व्यवहार किया और उन, उन उद्योगों को बंद कर दिया। इससे शहरों में बेरोजगारी बढ़ी। पशुपालक हैं, उनको कई तरह की समस्याएँ रहती हैं, उनको सही समय पर सरकार से मदद नहीं मिल पाती। उनका जीवन स्तर कैसे उठे, किसानों का जीवन स्तर कैसे उठे, इसके लिए मैंने एक पूरा रोड मैप तैयार किया है। हमारे यहाँ पर नई कॉलोनियाँ बहुत डेवलप हुई हैं लाडपुरा क्षेत्र में, जो एक बहुत बड़ी आबादी का हिस्सा है। इन नई कॉलोनियों में जो तत्कालीन विधायक हैं उनके उदासीन रवैये के कारण यहाँ पर नाली, पटान, जल भराव, पानी, वर्षा का जल भर जाता है, नदियों से मगरमच्छ तक कॉलोनियों में आ जाते हैं, पर हमारे विधायक कभी सुध नहीं लेते। इसलिए कैसे जल भराव की समस्या का समाधान हो, उनकी रोड, लाइट, पानी, नल, बिजली, कैसे इन समस्याओं का समाधान हो, इसका पूरा एक रोड मैप मेरे पास तैयार है।
टीम राहुल गांधी में भी आप हैं, टीम सचिन पायलट में भी आप हैं। अभी राहुल गांधी जी ने जो भारत जोड़ो यात्रा निकाली थी उसमें आप भी शामिल रहे।
तो पूरे भारत के अंदर इसका क्या प्रभाव रहा? कांग्रेस से इसको कितनी मजबूती मिली और एक जो नया विज़न नए लोगों तक पहुँचा है, कितना फ़ायदा इसका कांग्रेस पार्टी उठा पाएगी?
देखिए, राहुल जी शुरू से एक बहुत परिपक्व नेता हैं। उसके अलावा वो एक अच्छे इंसान हैं। इस तरह के इंसान हैं जो इस राजनीति के इस दौर में भी जो सच्चाई पे चलना चाहते हैं, जो लोगों की मदद करना चाहते हैं। भाजपा ने करोड़ों अरबों रुपए खर्च किए उनकी छवि को खराब करने के लिए, लेकिन जब राहुल जी पैदल निकले तो आप ये मानिए कि जिस तरह से लोगों की उन्होंने समस्याओं को उन्होंने जाना, लोगों से मिले, आत्मीयता से मिले और लोगों को लगा कि हम में से एक है। उसके अलावा आज आप देखिए, कोरोना के टाइम पे उन्होंने सरकार को चेताया, राफेल के टाइम पे उन्होंने सरकार को चेताया, समय समय पर कृषि बिल पर उन्होंने सरकार को चेताया और बाद में सबको पता चलता गया कि वास्तव में राहुल गांधी जी उस जगह पर बिल्कुल सही थे। भारत जोड़ो यात्रा से आम जन का जुड़ाव कांग्रेस की तरफ हुआ है। राहुल जी एक देश के बहुत बड़े नेता बनके उभरे हैं, जिनकी सच्चाई जनता के सामने आई है और भाजपा के द्वारा फैलाए गए प्रोपेगेंडे से जो एक मानसिक रूप से कैप्चर कर लिया गया था अपने इंसान को, उस मानसिक कैप्चर से लोग बाहर निकले हैं, सच्चाई को अब जानने और पहचानने लग गए हैं।
पिछले लगभग एक वर्ष में हिमाचल कांग्रेस ने जीता और अभी मई में कर्नाटक होने वाले हैं, उसमें भी अगर इसी तरह का बूस्ट कांग्रेस को मिला 2024 के लोकसभा चुनाव में इसका इफेक्ट पड़ सकता है, वापसी कर सकती है सत्ता में कांग्रेस केंद्र में?
देखिए, इन चारों राज्यों में कांग्रेस चुनाव जीतने जा रही है। मध्य प्रदेश सारे सर्वे कह रहे हैं कि हम जीत रहे हैं, छत्तीसगढ़ में कोई टक्कर ही नहीं है, कोई चेहरा ही नहीं है इनके पास। तेलंगाना में अभी राहुल जी की सभाओं में जिस तरह से भीड़ उमड़ रही है और जिस तरह से सर्वे आ रहे हैं, आप निश्चित मान लीजिए कि हम चारों स्टेट जीतने जा रहे हैं। कर्नाटक की जीत से देश में माहौल बदला है और जब हम ये चारों स्टेट और जीत लेंगे, हिमाचल हम जीत चुके हैं, तो कांग्रेस आप तय मान लीजिए कि बहुत मजबूती से दोबारा वापसी करने जा रही है। नरेंद्र मोदी और इन लोगों की धार्मिक ध्रुवीकरण की राजनीति की पोल अब खुल चुकी है, जनता समझ चुकी है कि ये केवल बांटने का कार्य करते हैं, ये आपस में लड़ाने का कार्य करते हैं और इनका कोई विजन नहीं है, कोई विकास का विजन नहीं है, कोई देश को आगे ले जाने का विजन नहीं है, किसानों के लिए विजन नहीं है, बेरोजगारों के लिए विजन नहीं है। आम मतदाता, गरीब मतदाता और आम आदमी के लिए इनका कोई विजन नहीं है। महँगाई को ये चरम पे पहुँचा चुके हैं। आज दो वक्त की रोटी खाने के लिए इंसान तरस रहा है। टमाटर जैसी चीज़ 200 पार है, सरसों का तेल 200 पार है, दालें 100 पार है, पेट्रोल 100 पार है। तो इन्होंने आम आदमी के जीवन को बहुत कष्टमय बना दिया है। आप निश्चित मानिए, कश्मीर से कन्याकुमारी तक इनका सुपड़ा साफ होगा और कांग्रेस बहुत बम्पर मेजोरिटी के साथ सत्ता में आने जा रही है।
अभी जिस तरह से राहुल गांधी ने पूरे देश के अंदर युवाओं से भी मुलाकात करी अलग अलग शहरों से जब वो गुजरे, Rajasthan के विधानसभा चुनाव में यूथ को कितना परसेंट टिकट पार्टी दे सकती है, कितने नए चेहरे मैदान में आ सकते हैं?
देखिए, राहुल जी का विजन शुरू से युवाओं को आगे बढ़ाने का रहा है। जब हम तत्कालीन वसुंधरा सरकार के बाद के समय पर, इससे पहले वाली जो गवर्नमेंट थी, हम जब 23 सीटों पर आ गए थे और वसुंधरा राजे मुख्यमंत्री बन गई थी, उस समय पर उन्होंने सचिन पायलट जी को Rajasthan का मुखिया बनाकर भेजा, प्रदेश अध्यक्ष बनाकर भेजा। और सचिन पायलट जी स्वयं युवा थे। सचिन पायलट जी ने युवाओं को खूब मौके दिए, युवाओं को आगे बढ़ाया, राहुल जी की उसी सोच को आगे बढ़ाया कि हमें युवाओं को आगे ला, लाना है, और उसी का परिणाम था कि हम 23 सीटों से 100 सीटों तक पहुंचे और हमने सरकार बनाई। इस बार आप निश्चित मान लीजिए, सचिन पायलट जी को जिस तरह से सीडब्ल्यूसी में शामिल किया गया है, मल्लिकार्जुन खड़गे साहब, राहुल गांधी जी, सोनिया गांधी जी ने उन पर विश्वास व्यक्त किया है। आप ये तय मानिए कि सचिन पायलट जी के नेतृत्व में Rajasthan में बहुत बड़ी संख्या में युवाओं को टिकट मिलने जा रहे हैं। युवा बहुत बड़ी संख्या में जीत के आएंगे, सरकार का हिस्सा बनेंगे और प्रदेश कांग्रेस के राज में सचिन पायलट जी के उठाए हुए मुद्दों को पूरा करते हुए एक नए युग की ओर बढ़ेगा, स्वर्णिम युग की ओर बढ़ेगा, सुनहरे युग की ओर बढ़ेगा, सुदृढ़ युग की ओर बढ़ेगा। आप निश्चित मानिए। और आगे आने वाला समय युवाओं का है, आगे आने वाला समय हम सबका है, ये बिल्कुल तय है।
मेजोरिटी मिलती है तो Rajasthan के अंदर एक युवा मुख्यमंत्री ज़रूर कांग्रेस की ओर से देखने को मिलेगा सचिन पायलट के रूप में।
देखिए, हमारे यहाँ पर जो प्रक्रिया है वो प्रक्रिया सबसे पहले तो विधायक दल की मीटिंग होती है, विधायकों की राय ली जाती है। विधायकों की राय के बाद में आला कमान हमारा फैसला करता है कि भाई कौन मुख्यमंत्री होगा और पार्टी के लिए कौन बेहतर है। लेकिन अगर पसंद पूछा जाए तो हो सकता है आपकी पसंद कोई और हो, मेरी पसंद कोई और हो, और इसमें कोई दो राय नहीं कि सचिन पायलट जी इस वक्त Rajasthan के सबसे लोकप्रिय चेहरा है। सचिन पायलट जी को मैं ही नहीं, Rajasthan का आमजन पसंद करता है। Rajasthan का आमजन चाहता है कि सचिन पायलट जी मुख्यमंत्री बने। तो मैं ये समझता हूँ कि आला कमान जब चयन करता है तो विधायकों की भावनाओं के साथ साथ इस बार आम जन की भावनाओं को भी देखा जाएगा। हमें बेहतर परिणाम मिलेगा, सरकार बनेगी और मुख्यमंत्री कौन होगा ये आला कमान तय करेंगे।
चलिए 2023 के विधानसभा चुनाव का हमें भी इंतज़ार रहेगा। अगले कुछ दिनों में टिकटों का वितरण है, वो भी एक तरह से तस्वीर क्लियर हो जाएगी। 2023 में किस पार्टी को कितनी सीटें मिलेंगी, कांग्रेस सत्ता में एक बार फिर काबिज़ होगी या भाजपा सिरमौर होगी, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। हमसे बात करने के लिए कोटा के सीनियर जो कांग्रेस लीडर हैं कुंदन यादव, उनका बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती वक्त निकाला, मातृभूमि न्यूज़ से आपने बात की। आप देखते रहिए देश हित की बात मातृभूमि के साथ, हमें दीजिए इजाज़त।